Hey, what's up everyone and welcome back to VERMA EDUCATION and आज हम लोग बात करेंगे AIIMS CRE exam के बारे में जो ग्रुप बी और ग्रुप सी पोस्ट के लिए है। तो अगर आप AIIMS में जॉब करना चाहते हो and group B and group C post already उसके लिए नोटिफिकेशन आ चुका है एंड अगर आपको नहीं पता है तो ठीक है। एंड क्या क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। एंड जैसा कि आप देख पा रहे हो दैट कि यहाँ पर AIIMS CRE के लिए आया हुआ वैकेंसी, बट किस किन किन पोस्ट के लिए आया हुआ है, तो अगर आप नीचे स्लाइड डाउन करोगे ना वैकेंसीज के लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे पोस्ट आए हुए हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो hospital attendant grade 3 and, uh, junior, एक second, junior engineer and junior Hindi translator, इस तरीके से बहुत सारे आए हुए हैं। और इवन पैरामेडिकल वालों के लिए भी आए हुए बहुत सारे पोस्ट, जैसे देख, देख सकते हो यहाँ पर junior physiotherapist, reception scale steno and store officer, ये सब, ठीक है। उसके साथ साथ अगर मैं नीचे जाता हूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, एक सेकेंड, आ, मैं नीचे स्लाइड डाउन करूँगा तो और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे। हाँ, देख सकते हो सैनिटरी इंस्पेक्टर ग्रेड 2, ठीक है। तो सैनिटरी इंस्पेक्टर ना बेसिकली एक पैरामेडिकल कोर्स है, ठीक है। तो सैनिटरी इंस्पेक्टर के भी यहाँ पर वैकेंसीज आए हुए हैं। एंड और भी नीचे जाओगे तो और भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, एक सेकेंड, यहाँ पर देख सकते हो, यस ये वाला देख लो, लेबोरेटरी टेक्नीशियन, ठीक है। यहाँ पर क्या मांग रहा है, qualification BSc in medical lab technology. तो जिसने भी बीएससी इन एमएलटी एमएलटी करा होगा वो लोग ये फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर देख सकते हो ओटी वालों के लिए भी आया हुआ है, कहाँ पे आया हुआ है, AIIMS गुवाहाटी में, देवघर में, ऋषिकेश में, बठिंडा में, रायबरेली में, नागपुर में, कल्याणी में, ठीक है। तो इधर ऑलरेडी आ चुका है। और यहाँ पर जो मांग रहा है ना degree, that is BSc in OT, diploma in OT नहीं, बीएससी इन ओटी रहना चाहिए तो ये आप एलिजिबल हो। एंड यहाँ पर वर्क एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा यहाँ पे मांग रहे हैं, देख सकते हो 8 ईयर, भाई दिस इज़ रियली हाई, इतना नहीं रखना चाहिए था, ठीक है। तो ये सब ऑलरेडी आ चुके हैं, ये सब पोस्ट आप देख सकते हो। ये पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसके साथ साथ हमारे telegram चैनल पे दे दूंगा, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं क्या दैट जो AIIMS CRE का एग्ज़ाम है उसकी एलिजिबिलिटी क्या क्या रहने वाली है, यहाँ पर आप देखोगे तो, ठीक है। और यस, यहाँ पर सबसे पहले एग्जामिनेशन पैटर्न समझ लेते हैं। एंड यस, जिन लोगों को भी AIIMS CRE का फॉर्म जो फिलअप है उसमें इश्यूज आ रही है ना, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो हमारे व्हाट्सअप नंबर पे। अगर आपको फॉर्म फिलअप करवाना है सिंपली से आपको जो व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा AIIMS CRE का, वहाँ से आप कांटेक्ट कर लेना, आपका जो फॉर्म फिलअप का प्रोसेस है वो कंप्लीट करा, करा दिया जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर सीबीटी मोड में आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। सीबीटी मोड में एग्ज़ाम होगा एंड एग्ज़ाम का जो ड्यूरेशन है वो 45 मिनट रहने वाला है, ठीक है, जनरल वालों के लिए। एंड एमसीक्यू जो रहेगा टोटल वो 40 क्वेश्चन रहेगा, 45 मिनट, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस से 10 एमसीक्यू रहेगा और general awareness and general knowledge से 10 एमसीक्यू रहेगा और क्वांटिटी एप्टीट्यूड से भी 10 एमसीक्यू रहेगा और इंग्लिश से 10 एमसीक्यू रहेगा। तो टोटल अगर आप काउंट करो ना, 1 2 3 4, टोटल चौ-, 40 क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। और 45 मिनट आपको टाइम मिलेगा। और डोमेन या फिर स्पेसिफिक लैंग्वेज में आपको 45 देखने को मिलेगा, जो एमसीक्यू रहेगा वो 40। और the syllabus will be according accordance with education qualification and experience as mentioned in the advert-, advertisement as applicable, ठीक है। तो जो डोमेन और स्पेसिफिक का जो एमसीक्यू रहेगा ना वो 45 मिनट का रहेगा, 40 क्वेश्चन रहेंगे। मतलब कि आपने अगर एमएलटी करा है तो उसके रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और जनरल में जनरल, ठीक है, तो दो कोई भी डिग्री आपने करा है उसके अकॉर्डिंग आपको डोमेन सब्जेक्ट में पूछे जाएंगे। एंड जनरल जो जनरल के जो क्वेश्चन रहेंगे वो जनरल सबके लिए कॉमन रहेगा ये, ठीक है। तो ये जो 40 क्वेश्चन है वो सबके लिए कॉमन है एंड नीचे वाले जो 40 क्वेश्चन है वो अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस रहने वाला है, ठीक है। तो this is according to syllabus और अकॉर्डिंग टू योर डिग्री जो आपने कंप्लीट करा है। तो टोटल जो है ना वो 80 MCQ and 90 मिनट रहने वाला है, ठीक है। तो this is the best thing. And यहाँ पर देख सकते हो क्वालिफाइंग अदर क्राइटेरिया, इस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन विल कैरी 1 मार्क, ठीक है। और there will no negative marking for any wrong answer, ठीक है। तो यहाँ पर बेस्ट थिंग है दैट कि अगर आपने पूरा अटेम्प्ट करा है तो आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलने वाला है। क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहने वाला है देख सकते हो, जनरल वालों के लिए 40% मांगा गया, ई डब्ल्यू एस के लिए 35 एंड ओबीसी के लिए 30%, ठीक है। कट ऑफ यहाँ पर बताया जा रहा है इस तरीके से, बट ये कट ऑफ, क्या कहते हैं चेंजेस होते रहते हैं बिकॉज इतनी हाई पॉपुलेशन इंक्लिनेशन के कारण, ठीक है। और पी डब्ल्यू बी डी के लिए 30% ये रहने वाला है। और टाई केसेस में यहाँ पर क्या होने वाला है वो आप पढ़ लेना, ठीक है। तो ये बेसिकली सिलेबस है, ठीक है। और जनरल कंडीशन या फिर हम लोग एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे ना, तो एलिजिबिलिटी सिंपल से वही है, अगर आपने एमएलटी करा है तो आप एमएलटी के लिए भर सकते हो, या फिर अगर आपने एक्सरे करा है तो एक्सरे के लिए भर सकते हो, ठीक है। और फार्मेसी करा है तो फार्मेसी के लिए भी भर सकते हो, या फार्मेसी का भी वैकेंसीज ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, तो उसके लिए भी आप भर सकते हो, ठीक है। तो मैंने टोटल डिटेल अगर आपको चाहिए तो कमेंट करना, एंड जिन लोग भी फॉर्म फिलअप करने में इशूज आ रही है वो व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आप AIIMS CRE के वेबसाइट में जाके अपडेटेड रह सकते हो for more details. See you next video then, bye bye, thank you for watching.